कहीं बाहर जाओना, तो सबसे ज़ादा जो याद आती है वो होती है घर के खाने की, क्योंकि घर के खाने जैसा कहीं खाना नहीं मिलता, आज मैं बना रही हूं बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही टेश्टी लंच की थाली, जो कि आप कभी भी बना सकते हैं, कुछ इस्पेसल मन करे खाने का या फिर कोई simple या फिर घर में कोई guest आ रहा हो तो सबसे पहले मैं इधर बनाओंगी राजमा तो ये मैंने छोटे वाले राजमा लिये थे जो कि मैंने रात में भीगों के रख दिये थे अब छोटे बड़े कोई भी राजमा भना सकते हैं इस बार छोटा राजमा आ गया था जिसे कि मैंने आवरनाइट भी कोके रखा है और अच्छे से धो करके मैंने कुकर में डाल दिया साथ ही अब मैं इसमें डाल गी हूँ कुछ मसाले इसमें मैंने डाला है एक बड़ी इलाईची एक छोटा सा डाल चिन्नी का टुकड़ा दो तेजपत्ता और नमक टेश्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना था बट मैंने थोड़ा जादा ही डाल दिया गलती से फिर मैंने यहाँ पर तीन गुना पानी डाला है ना राज्बा था साथ ही आधा चमच घी डालेंगे जिसे की क्या होगा ना जब राज्बा मतलब यहाँ पर पकेगी तो पानी उसका बाहर नहीं आएगा कूकर गंदा नहीं होगा और साथ ही साथ एक टेश्ट भी अच्छा आएगा राज्मा में उसके साथ ही मैं बनाऊंगी यहाँ पर भरवा वाली सिमला मिर्च तो इसके लिए मैंने क्या किया ना कि दो आलू मैंने छील करके इसी राजमा वाले कुकर में डाल दिया है ताकि जैसे ही राजमा पकेंगे तो यहाँ पर आलू भी पक जाएगा और हमारा टाइम बचेगा तो चार से पांच विसल में अराम से राजमा पक जाती है मीडियम फ्लेम रखेगा कभी कभी पांच छे भी लग जाती है सिटी जो बड़े वाले राजमा होते है ना उसमें उसके साथ ही मैं बनाऊंगी जीरा राईस तो मैंने यहाँ पर एक गलास चावल लिया छोटे वाले गलास से आप अपने अकॉर्डिंग जितना आप खाते हों उस हिसाब से आप चावल ले ले तीन से चार वार अच्छे से धो लिया है और उसे पानी में भीगने के लिए रख दिया है ताकि जब हम चावल बनाए ना तो जल्दी से बन जाए पंदर में तो एटलिस जरूर रखें तभी जो राई से एकदम खिले खिले बनते हैं साथी इधर मैं ग्रेवी की तयारी कर रही हूँ और आसिस आ गए मेरी हेल्प करने क्योंकि आज ये घर पे ही थे आफिस नहीं गये थे क्योंकि हम लोग ठक गये थे घूम के आने के बाद तो आसिस इधर प्याज चौपर में चौप कर रहे हैं साथी मैं इधर अदरक, मिर्च, लहसुन वगरा काट रही हूँ तो इधर प्याज चौप हो गया हैं आप चाहें तो प्याज को बारिक-बारिक काट भी सकते हैं या पिर मिक्सर में पीस भी सकते हैं वैसे प्याज को चौप करने से जो जो ग्रेवी है राजमा की वो बहुत अच्छी बनती है जो बहुत ज़ादा जो प्याज एक दम वारिक भी नहीं होता है बहुत जादा खड़ा खड़ा भी नहीं रहता है साथी मैंने यहां तीन टमाटर लिया है लाल लाल जिसे कि मैंने यहां पर टुकड़ों में काट लिया है मैं इसे मिक्सर के जार में डाल रही हूँ साथी मैंने एक टुकड़ा प्याज डाला है जिसे की ग्रेवी हमारी अच्छी थिक बनेगी साथी अद्रक डाल देंगे इसमें और मैंने दो मिर्च डाली है आप अपने टेश्ट के अकार्डिंग्स में मिर्च एड़ करें अब क्या करेंगे इन सारी चीजों को अच्छे से पीस लेंगे एकदम फाइन पेश्ट बन जा हैं आप लोग बोलते हैं कि वो क्या करते हैं वो साइड में भी मेरी काफी हेल्प करते हैं जब भी उनको टाइम मिलता है आटे में मैंने थोड़ा सा नमक और अजवाइन और थोड़ा सा मंग्रेला डाला है क्योंकि मैं इसके पराठे बनाओंगी क्योंकि अभ्यू को परा कि जो मतलब ग्रेवी है ना उसकी हम तयारी कर लेंगे तो यहाँ पर राजमा में पांच विसल आ गये थे तो मैंने उसे साइड में करके रख दिया है दोनों ही गैस में मैंने दो कड़ाई चड़ाई है क्योंकि एक साइड मैं यहाँ पर राइस बनाऊंगी और दूसे साइड ग्रेवी और इधर आसिस पूछ रहे कि देखो आटा अच्छे से गुथा है कि नहीं मैंने तो बहुत ही अच्छे से आटा गुथते हैं तो इधर मैंने तेल डाल दिया है कड़ाई में इस तरह से घर में अगर चोटे-चोटे काम में अगर कोई हेल्प करता है न तो बहुत जादा खुसी मिलती है और काम भी बहुत ही जल्दी से हो जाता है इधर आलो भी अच्छे से उबल गया थे देखें मैं यहाँ पर काट के दिखा रही हूँ और जो राजमा थे वो भी यहाँ पर अच्छे से साफ्ट हो गया थे तो यहाँ पर जो तेल था न वो अच्छे से गर्म हो गया मतब्द धुआ उटने तक आपको गर्म करना है उसके बाद मैंने इसमें डाला है जीरा साथी डालेंगे हिंग हिंग की क्वाइंटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखे क्योंकि राजमा में हिंग कटेश बहुत ही अच्छा लगता है साथी मैंने इदर बारी कटी वी लासुन डाली है और हाँ जब मैं टमाटर वाला पेश्ट बना रहे थी न उसमें मैंने लासुन नहीं डाला था अभी मैं यहाँ पर बारी काट करके लासुन डाल रही हूँ उसका जब लासुन अच्छे से भुन जाए तो मैंने यहाँ पर प्याज डाल दिया जिसे हमने चौप करके रखा था साथ ही मैं इधा दूसे साइट में घी डाल रही हूं कड़ाई में और एक से डेड़ चमचे करी मैंने इसमें जीरा डाला है साथ ही दो तेज पत्ता छोटे वाले एक डाल चिन्नी का टुकड़ा और आधा चक्री फूल आड़ किया है यहाँ पर जीरा जब अच्छे से मतलब भून जाएं तो हम इसमें अड़ कर देंगे राइस तो राइस से मैंने यहाँ पर पानी निकाल दिया था और इसे 2-3 मिन तक के लिए अच्छे से भूनेंगे मनत दो-3 मिन नहीं 1 मिन तक के लिए अर इधर प्याज़ भी अच्छ़े से भून रहा है और राईस भी दर भून गई है तो मैंनि यहाँ पर एक ग लास राईस लीती तो इसके लिए मैंनि यहाँ पर सावाद दो गलास पानी डाला है कभी-कभी दो ग्लास में भी हो जाता है कभी नहीं पकते हैं तो आप थोड़ा बहुत और भी एड़ कर सकते हैं साथी मानी आपर टेस्ट या कॉर्डिंग नमक एड़ किया है और इसे क्या करेंगे ना कि हम ढख करके रिदम स्लो फ्लेम पे छोड़ देंगे धिरे-धिरे जीरा राइस बहुत यह अच्छे से उसमें हो जाएगा साथी इदर प्याज भी अच्छे से भून गया है तो मैं इसमें अड़ कर रही हूं हल्दी तो थोड़ा से हल्दी डाल रही हूं बहुत ज़ादा नहीं साथी एक चमच जीरा पाउडर डाला मतलब छोटे वाले चमच से एक चमच धनिया पाउडर और एक चमच मैनी यहाँ पर डाला कसमेरी लाल मिर्श का पाउडर यहाँ पर इसे अच्छे से भूनेंगे और थोड़ा थोड़ा करके इसमें राजमा वाला जो पानी था ना जो फ्लेवर वाला वो हम इसमें एड़ करेंगे दो से तीन चमच इस तरह से मसाले जलेंगे भी नहीं और बहुत अच्छे से इसमें फ्लेवर भी आएगा साथ ही जो टमाटर वाला पेश था ना वो अब इसमें एड़ कर देंगे और यहाँ पर इसे अच्छे से भूनना है टमाटरों को जब तक कढ़ाई छोड़ने ना लगे उतने देर तक साथ ही इदर आसे इस चटनी बनाने की तैयारी कर रहे हैं क्योंकि अगर राजमा में चटनी ना होना तो फिर खाने का मज़ा नहीं आता है और इधर जब तक प्याज टमाटर भून रहे हैं मैं इधर राइस चेक कर रहे हूँ और राइस यहाँ पर अच्छे से साफ्ट हो गया है बहुत मतलब जादा टाइम नहीं लगता अगर राइस भीगे हुए हो तो 7-8 मेंड में राइस रेडी हो जाती है यहाँ इसे बहुत जादा नहीं चलाएंगे हरा धनिया डाल करके छोड़ देंगे इधर जो प्याज अच्छे से भून गया है टमाटर तो मैं इसमें राजमा एड़ कर रहे हूँ थोड़ा सा पानी मैंने निकाल दिया था जोकि मैंने बाद में एड़ किया था इस समय और इधर राजमा अच्छे से यहाँ पर उबलने के लिए हम यहाँ पर छोड़ देंगे ढख करके पांस से साथ मिर्ट तक के लिए इसे जरूर से उबालें और इधर मैं चटनी बनाओंगी तो इसके लिए मैंने यहाँ पर धनिया काटके रखा है साथी इधर पुदीना धो करके और दो मैंने आवला लिया है अद्रक, मिर्च और लहसुन लिया है तो लहसुन की मैंने दो कलिया डाली है बस और यह आवले की चटनी बहुत ज़्यादा टेश्टी लगती है अगर आपने पहले कभी नहीं ट्राई किया ना तो जरूर से ट्राई की से का बहुत ही अमेजिंग वाला टेश्ट आता है इसमें मैं डाल रही हूँ सादा नमक, काला नमक, थोड़ा सा भूने वे जीरे का पाउडर और थोड़ी से मैंने इसमें हिंग डाली है, साथ इसमें ठंडा पानी डालेंगे जिससे की चटनी का कलर बहुत ही अच्छा आता है आप अगर आवला नहीं डालना चाते तो टमाटर डाल सकते हैं, इमडी डाल सकते हैं, नीमबू डाल सकते हैं या फिर दही भी डाल सकते हैं, उससे भी चटनी बहुत ही अच्छी बनती है और इधर जो राजमा है, वो भी इधर अच्छे से उबल गया है पांस से छे मिनट हो गए हैं उबलते हुए देखे कितना परफेक्ट कलर आया है राजमा जब भी बनाया ना तो जो टमाटर लेना वो एकदम लाल लाल ले तो राजमा का कलर बहुत ही अच्छा आता है साथ ही मैं इधर राजमा में एक तड़का लगाऊंगे इसके लिए मैंने घी डाला है जीरा दो हरी मिर्च और एक सूखी लाल मिर्च थोड़ा सा अद्रक के लच्छे कसूरी में थी और थोड़ी से मैं इहाँ पर कस्मेरी लाल मिर्च आड़की है जो तड़का है ना वो हम इसमें एड़कर देंगे राजमा में साथ ही मैंने यहाँ पर एड़ किया बारी कटा हरा धनिया और राजमा यहाँ पर बिलकुल तयार है मैं लाश्ट में गरम मसाला एड़ करना भूल गई थी आप लोग जरूर से एड़ किसेगा देखें यहाँ पर राजमा बहुत ही ज़्यादा टैम्टिंग लग रहा है मैंने अभी इसे थोड़ा पानी वाला ही रखा है क्योंकि बाद में यह और भी गाड़ा हो जाएगा अब मैं इधर बना रही हूँ भरवा सिमला मिर्च जो कि यह भी अच्छी लगती है खाने में और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है तो मैंने यहाँ पर पैन में तेल डाला है अद्रक मिर्च अल्ला सुन डाला है मैंने बारिक कटी वी साथी मानि यहाँ पर एक छोटे साइज का बारी कटा प्याज डाला है हलका से इसे भून लेंगे फेस में डाल देंगे हल्दी थोड़ी से लाल मिर्श पाउडर थोड़ी से पीजा सीजनिंग डाला है इससे इसका टेश्ट बहुत ही अच्छा आता है आपके पास नहीं हो तो स्किप कर सकते है साथी आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे उसके बाइस में आलू एड़ कर देंगे आलू राजमा के साथ बॉयल क्या था ना इसलिए लाल दिख रहा है साथी नमक और बारिक कटा हरा धनिया डाल करके इसे दो से तीन में तक के लिए अच्छे से भून लेंगे यहाँ पर जो आलू की स्टफिंग है वो रेडी हो गई है बन करके फ्लिम को आफ कर देंगे मैंने यहाँ पर दो ही सिमला मिर्च लिए है क्योंकि हम दो ही लोग है तो इतना काफी हो जाता है और यहाँ पर जो सिमला मिर्च है उसके बीज हटा लेंगे आगे वाले पार्ट को कट करके और उसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे इस तरह से पकाने में बहुत ही आसानी होती है बहुत ही जटबट से बन जाती है अच्छे से इसमे श्टफ कर देंगे आलू के मसाले को साथ इसमे पैन में हलका से तेल डाल करके हम डाल देंगे इधर और ढख देंगे तो बहुत ही जल्दी से पक जाते हैं बहुत कम टाइम लगता है सिम्ला मिश को पकने में दो से तीन मिट के बाद हम इसे पलट देंगे और दूसरे साइड भी हम इसे सेकेंगे उपर से मैं यह आप थोड़ा सा चीज डाल रही हूँ और डालिये का तो बहुत ही अच्छा लगता है और मैंने इधर सिम्ला मिश को दूसरे साइड कर दिया है क्योंकि इधर मैं पराठे बना लूँगी तो प्लेन पराठे या फिर इस तरह से ट्रेंगल वारे पराठे भी राजमा के साथ अच्छे लगते हैं खाने में वैसे मैं पराठे नहीं बनाने वाली थी और अच्छे से पराठे को अलटते पलटते एक दम क्रिस्पी कर तक सेख लेंगे मतलब हलका सा जब इसमें ब्राउन स्पार्ट्स ना आ जाएं तब तक के लिए पराठे को अच्छे से अलटते पलटते सेखें और यहाँ पर जो सिम्ला मिर्ज है ना भरवा वाली वो भी दर रड़ी हो गई है चीज यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो गया है आप इसे एज श्टार्टर खा सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लगता है मैं यहाँ पर थाली सब कर रही हूँ यहाँ पर आपको कैसी लगी आज की रेस्पी मुझे कमेंड करके बताईएगा बहुत ही सिंपल है सारी चीजे बट इस तरह से अगर आप खाने को बनाएंगे खाएंगे ना तो देखते के साथ ही भूख बढ़ जाती है I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और यह है गुलाव जामुन जो कि मैंने कल ही बनाए थे और यहाँ पर मेरी थाली रेडी हो गई है मिलते हो नेक्ट व्लाग में तब तक के लिए बाब बाई